हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एपिक स्टडी में। वीडियो में देखिए आज अपन कवर करेंगे राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व है जो कि रीट मुख्य परीक्षा के अंदर उसके सिलेबस के अनुसार देखिए, और राजस्थान में कंडक्ट होने वाली अन्य एग्जामों के लिए जैसे RPSC second grade, RS और सीईटी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। ये जितनी भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे गए उनको कवर करेंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्न में से कौन सी महिला जेल में नहीं गई? तो देखिए दोस्तों, इसके अंदर कालीबाई नहीं गई, बाकी अंजना देवी, नारायणी देवी और रत्न शास्त्री ये प्रमुख रूप से स्वतंत्रता संग्राम के अंदर ही महिलाओं ने भाग लिया था और ये जेल भी गई थी। और देखिए अगला क्वेश्चन, गोविंद गुरु के विषय में कौन सा कथन असत्य है? देखिए गोविंद गुरु बंजारा जाति के से थे, ये सत्य हो जाएगा। अगला देखिए, गोविंद गुरु का जन्म अठारह सौ अट्ठावन में डूंगरपुर जिले के देखिए दोस्तों बांसिया गांव में हुआ था, न कि पालपट्टा में, तो ये गलत हो जाएगा आंसर। अगला देखिए, गोविंद गुरु ने बांसिया ग्राम में धुनी एवं निशान की स्थापना की, तो ये हो जाएगी सही। गोविंद गुरु ने भीलों को सर्व देखिए धर्म सत्य के मार्ग पर चलने का उपदेश दिया, तो ये सत्य। क्वेश्चन नंबर देखिए, छगन बेन ने अपनी सर्वोदय गतिविधियों का जो राजस्थान का कौन सा क्षेत्र चुना है? तो ये जोधपुर का खींचन गांव चुना था उन्होंने। अगला देखिए, कौन सा भूतपूर्व कोटा राज्य की स्वतंत्रता सेनानी थी? तो कोटा राज्य से ये कमला स्वाधीन थी। अगला देखिए, मई उन्नीस सौ सैंतालीस में कालीबाई अपने अध्यापकों को मुक्त कराने दौरान पुलिस की गोलियों से भून दिए गई, वह किस जिले से थी? तो डूंगरपुर से थी दोस्तों। अगला देखिए, रास्ता पाल सत्याग्रह से कौन संबंधित था? तो ये कालीबाई। आगे देखिए क्वेश्चन, अर्जुन लाल सेठी ने 1905 में वर्धमान पाठशाला की स्थापना किस स्थान पर की थी? तो वर्धमान पाठशाला ये दोस्तों जयपुर में स्वतंत्रता सेनानियों के लिए खोली गई थी दोस्तों। अगला देखिए, अजमेर की कौन सी महिला राजनीतिक व सामाजिक कार्यकर्ता हैं जिन्हें उनकी गतिविधियों के कारण मेवाड़ व बूंदी राज्यों से निर्वासित कर दिया गया? तो ये कुमारी अंजना देवी कुमारी। अगला देखिए, क्रांतिकारी जिसे महंत प्यारेलाल हत्याकांड की सजा मिली थी, जो महंत थे दोस्तों उनके केसरी सिंह बारहठ को मिली थी इनकी सजा। देखिए केसरी सिंह बारहठ शाहपुरा के निवासी थे, भीलवाड़ा के। उन्होंने चेतावनी चूटकिया के माध्यम से उदयपुर के महाराजा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोका और 1910 में वीर भारत की स्थापना की। अगला क्वेश्चन देखिए, मोतीलाल तेजावत सर्वाधिक योग्य नेता माने जाते हैं।
तो ये भील आंदोलन के सर्वज्ञ नेता थे दोस्तों ये। अगला देखिए, डुंग मेवाड़, डूंगरपुर, सिरोही, बांसवाड़ा में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व निम्न में से किसने किया? तो ये दक्षिणी क्षेत्र के अंदर दोस्तों स्वामी गोविंद गिरी थे। अगला देखिए, किसने डूंगरपुर बांसवाड़ा में भील आंदोलन का नेतृत्व किया? तो ये स्वामी गोविंद गिरी जी ने। अगला देखिए, राज्य में अत्याचार और जेल में अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल के दौरान मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु हो गई दोस्तों? 19 जून 1942 को हुई थी। तो ये जोधपुर के निवासी बाल मुकुंद बिस्सा। अगला क्वेश्चन देखिए, श्याम जी कृष्ण वर्मा के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए, इन्होंने अजमेर में वकालत की। ये अजमेर में मुंसिफ कमेटी के प्रथम निर्वाचित भारतीय चेयरमैन थे और उन्होंने ब्यावर में देखिए कृष्ण कॉटन मिल की सहयोग किया और इन्होंने मेवाड़ की महाराणा के सचिव के रूप में भी काम किया। अगला देखिए, राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला थी दोस्तों, तो अंजना देवी थी ये। अगला देखिए, प्रमुख सम्मिलित करना है दोस्तों प्रजामंडल। जयपुर प्रजामंडल के कौन थे? तो कपूरचंद पट्टानी। जोधपुर के जयनारायण व्यास संस्थापक, मेवाड़ के माणिक्यलाल वर्मा और कोटा के नैन नैनू राम शर्मा। अगला देखिए, कौन सा महंत प्यारेलाल हत्याकांड के लिए देखिए दोस्तों संबंधित नहीं था इनमें? तो देखिए मोहनलाल जालोरी से संबंधित नहीं थे, बाकी केसरी सिंह बारहठ को जेल हुई थी और देखिए सोमदत्त लहरी और रामकरण, इन सबको दोस्तों ये प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित थे। देखिए जेंटलमैन एग्रीमेंट किसके किसका संबंध है रहा दोस्तों? तो हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल के बीच में ये समझौता हुआ था। डेट इसकी याद रखिए 17 सितंबर 1942 को। जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष हीरालाल शास्त्री और जयपुर रियासत के प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल के बीच ये समझौता हुआ, जिसके अंदर जेंटलमैन एग्रीमेंट कहा जाता है। इसके तहत जयपुर प्रजामंडल को भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा, यह तय हुआ था।
अगला देखिए, राजस्थान के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी उनके कार्यस्थल के संबंध में गलत है। तो देखिए कृष्ण दत्त पालीवाल, उनका कार्य क्षेत्र रहा धौलपुर, जयनारायण व्यास जोधपुर रियासत से, और रघुबीर दयाल देखिए दोस्तों गोयल बीकानेर रियासत से, और गोपीलाल यादव, ये इसमें ये गलत हो जाएगा। अगला देखिए, प्रताप सिंह बारहठ को किस केस के तहत बरेली जेल में रखा गया? तो मेरठ षड्यंत्र के दौरान। जय नारायण व्यास के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए वे मेवाड़ लोक परिषद के सक्रिय सदस्य थे और वे तरुण राजस्थान के संपादक थे और उन्नीस सौ इक्यावन में देखिए अपना विधानसभा चुनाव हार गए थे। तो ये तीनों सही है। बाकी अगला देखिए, तीन बार राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में काम किया, फोर गलत हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखिए बाल मुकुंद मिश्रा ने नागौर में चरखा संघ और खादा भंडार की स्थापना की। 1942 में जयनारायण व्यास के नेतृत्व में शुरू हुए इस जन आंदोलन के दौरान बिस्सा जी को 9 जून 1942 के रक, भारत रक्षा कानून के अंतर्गत बंदी बनाकर जेल भेज दिया गया और उनकी जेल के अंदर देखिए दोस्तों वह भूख हड़ताल पर बैठ गई। उसके बाद उनकी 19 जून उन्नीस बयालीस को मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में ठाकुर केसरी सिंह बारहठ के एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने अपने भारत माता के दासता की श्रृंखला को काटने के लिए समस्त परिवार को स्वतंत्रता संग्राम के युद्ध में झोंक दिया। दोस्तों यह कथन किसने कहा था? तो देखिए ये रास बिहारी बोस ने। अगला देखिए, अमरदास वैरागी साधु के वेश में अपना अंतिम समय किस क्रांति के व्यतीत किया दोस्तों? तो जोरावर सिंह बारहठ। अगला देखिए, विजय सिंह पथिक का मूल नाम क्या था? तो विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह था। विजय सिंह पथिक के बचपन का नाम भूप सिंह था। इन्हें किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है। वर्धा में इन्हें देखिए दोस्तों राजस्थान के केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन किया और वीर भारत समाज की स्थापना कर देखिए इन्हें इनकी देन है, यानी भारत सभा और समाज, भारत समाज इनकी देन. इन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था।
अगला देखिए, सम्मिलित नहीं है इनमें से। तो अर्जुन लाल सेठी वेलूर जेल के अंदर गए थे, केसरी सिंह बारहठ हजारीबाग जेल में, विजय सिंह पथिक देखिए टाटगढ़ जेल में और जोरावर सिंह बरेली जेल में। इसमें चार सम्मिलित नहीं है, तो ऑप्शन चार। देखिए जोरावर सिंह बारहठ केसरी सिंह बारहठ के भाई थे। जोरावर सिंह तथा इसके भतीजे प्रताप सिंह बारहठ ने 1912 में देखिए लॉर्ड हार्डिंग पर बम गिराए, जिसमें देखिए प्रताप सिंह को कैद कर लिया गया और जोरावर सिंह की मृत्यु पर्यंत स्वतंत्र रहे। तो ये देखिए इसके अंदर। अगला देखिए, चिड़ावा का गांधी किसे कहते हैं दोस्तों? तो मास्टर प्यारेलाल को कहते हैं चिड़ावा गांधी। अगला देखिए, कोटा में वीर भारत समाज की स्थापना की थी, तो केसरी सिंह बारहठ ने की थी ये। अगला देखिए क्वेश्चन, राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानियों एवं उनके कार्यस्थल के संबंध में गलत युग्म को पहचानिए। तो देखिए बाल मुकुंद बिस्सा जो कि जोधपुर से संबंधित थे, न कि उदयपुर से। जयनारायण व्यास जोधपुर रियासत से, रघुवर दयाल गोयल बीकानेर रियासत से, हीरालाल शास्त्री जयपुर रियासत से। तो ये फोर्थ फर्स्ट वाला गलत इसके अंदर। बाल मुकुंद बिस्सा जोधपुर रियासत थे। इनका मृत्यु दोस्तों हड़ताल के दौरान 19 जून 1942 को जोधपुर के केंद्रीय कारागार में भूख हड़ताल के दौरान अस्पताल में उनकी मृत्यु हो गई थी। देखिएगा कौन सी भील महिला राजस्थान की स्वतंत्रता सेनानी थी? तो ये कालीबाई थी दोस्तों। अगला देखिए, भरतपुर के राज्य के स्वतंत्रता आंदोलन के नेता कौन थे? तो किशन लाल जोशी। कालीबाई जिसने डूंगरपुर पुलिस के हाथों अपने अध्यापक को बचाने में अपनी ज़िंदगी दे डाली। और देखिए कहाँ से रहने वाली थी ये दोस्तों? तो रास्ता पहाड़ डूंगरपुर से रहने वाली थी ये। अगला देखिए, राजस्थान का लोहा पुरुष माने जाते हैं, तो लोहा पुरुष दामोदर लाल व्यास को मानते हैं लोहा पुरुष। अगला देखिए, भक्ति कवयित्री कर्माबाई राजस्थान के किस क्षेत्र की निवासी थी? तो ये नागौर क्षेत्र से। किस स्वतंत्रता सेनानी का संबंध राजस्थान संबंध राजस्थान से था? तो केसरी सिंह बारहठ। देखिए मेवाड़ के राज्य की जो शाहपुरा तहसील के ये रहने वाले थे। और देखिए केसरी सिंह बारहठ ने मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह चेतावनी चूटकिया के माध्यम से उनको दिल्ली दरबार में जाने से रोका। और देखिए रास बिहारी बोस ने राजस्थान में सशस्त्र क्रांति का दल का संपूर्ण दायित्व इन्हें सौंपा था।
वागड़ के गांधी दोस्तों डूंगरपुर के रहने वाले थे। वागड़ के गांधी भोगीलाल पांड्या को कहते हैं और ये हरिजन सेवा और पिछड़े आदिवासी समाज के उत्थान हेतु कार्य किया। स्वतंत्रता सेनानी प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली क्या है दोस्तों? शाहपुरा भीलवाड़ा में। अगला देखिए, वह व्यक्ति जिसके परिवार के सभी सदस्यों ने देखिए राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन हेतु अपने जीवन न्यौछावर कर दिए पूरे परिवार ने, तो किए केसरी सिंह बारहठ। 1930 के दशक में भरतपुर राजनीतिक जागृति का श्रेय किसको दिया दोस्तों? दिया जाता है तो भरतपुर में राजनीतिक चेतना जगाने के लिए युगल किशोर चतुर्वेदी को दिया जाता है। युगल किशोर चतुर्वेदी मत्स्य संघ के उप प्रधानमंत्री रहे। अगला देखिए, 23 दिसंबर 1912 में लॉर्ड हार्डिंग पर वर्धमान विद्यालय जयपुर के विद्यार्थी ने बम फेंका, उसका क्या नाम? तो जोरावर सिंह था। जोरावर सिंह क्रांतिकारी केसरी सिंह बारहठ जी के भाई थे। अगला देखिए, किसने माउंट आबू राजस्थान में विलय के महत्वपूर्ण योगदान दिया था? तो गोकुल भाई भट्ट। देखिए इनके बारे में, सिरोही जिले के हाथला गांव में जन्मे गोकुल भाई का सिरोही रियासत प्रधानमंत्री और प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे हैं। गोकुल भाई भट्ट देखिए भूदान, ग्रामदान, खादी, नशाबंदी आदि सर्वदीय विभिन्न रचनात्मक गतिविधियों में प्रमुख भूमिका रही इनकी। महात्मा गांधी के पुत्र के उपनाम से प्रसिद्ध हैं तो जमनालाल बजाज दोस्तों ये पांचवें पुत्र के नाम से जाने जाते हैं। देखिए सीकर जिले के काशी का बासु के गांव में जमनालाल बजाज ने अपनी सारी पूंजी तो देश हित के लगा दी। गांधी जी के पांचवें पुत्र इन्हें कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न निम्न से कौन सा कथन नारायणी देवी वर्मा के बारे में गलत है? तो 1970 से उन्नीस सौ छिहत्तर तक ये राज्यसभा के सदस्य रही। और देखिए इन्होंने उन्नीस सौ चौवालीस में भीलवाड़ा में महिला आश्रम की स्थापना की। तीसरा देखिए उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक लोकसभा सदस्य रही, तो ये गलत हो जाएगा। अगला देखिए, इन्हें उन्नीस सौ बहत्तर में आंदोलन में भाग लेने के लिए जेल जाना पड़ा। नारायणी देवी को देखिए लोकसभा सदस्य न रहकर ये 1970 में राज्यसभा के लिए चुनी गई थी। अगला देखिए, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी गोपीलाल यादव का संबंध, तो ये भरतपुर के रहते हैं। अगला देखिए, स्वतंत्रता सेनानी सागरमल गोपा निवासी थे जैसलमेर के।
अगला देखिए क्वेश्चन, राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी आंदोलनकारियों में महिला सूची सम्मिलित कीजिए। तो कौन से जिले से ये संबंधित थी? तो देखिए सावित्री देवी भाई भट्टी जो कि जोधपुर से, भक्ति देवी उदयपुर से, लक्ष्मी देवी आचार्य जो कि बीकानेर से, रुकुमारी कुसुम गुप्ता ये कोटा से संबंधित थी। दोस्तों आजकल कई एग्जाम में देखा कि महिला स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। अगला देखिए, राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानियों में देखिए का उनके कार्य के संबंध में गलत युग्म को पहचानिए। तो इनका कार्य क्षेत्र कौन सा था? अर्जुन लाल सेठी थे दोस्तों, अर्जुन लाल सेठी थे जयपुर रियासत से, और केसरी सिंह बारहठ मेवाड़ से, जयनारायण व्यास जोधपुर से, और गोविंद गिरी वागड़ क्षेत्र इनका। राजस्थान में राजनीतिक चेतना को जन्म देने वाला था तो अर्जुन लाल सेठी। भारत की स्वतंत्रता संग्राम में लगभग 40 वर्ष पूर्व वर्धमान विद्यालय जो कि जयपुर में प्रतिस्थापित की स्थापना का उद्देश्य क्या था दोस्तों? ये अर्जुन लाल सेठी द्वारा स्थापित किया गया। इसका उद्देश्य राजस्थान में क्रांतिकारी नौजवान को तैयार करना दोस्तों स्वतंत्रता संग्राम के लिए। अगला देखिए प्रमुख प्रजामंडल और उनका स्थापित होने वाला वर्ष। देखिए डूंगरपुर का स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवालीस में, जयपुर का हुआ उन्नीस सौ इकतीस में कपूरचंद पट्टानी, और देखिए बीकानेर का उन्नीस सौ छिहत्तर में, सॉरी छत्तीस में, और अलवर का तेरह सौ अट्ठानवे में। अगला क्वेश्चन देखिए, किस स्वतंत्रता सेनानी को जेल में जिंदा जला दिया गया? तो ये जैसलमेर के दोस्तों सागरमल गोपा। जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने देखी जैसलमेर के महारावल, इनका याद रखिए दोस्तों जवाहर सिंह को जेल में अनेक व मानसिक यातनाएं दी, इन्हें जेल में जीवित ही जला दिया गया। सागरमल गोपा ने जैसलमेर में गुंडा राज पुस्तक लिखी। अगला देखिए, मई उन्नीस सौ सैंतालीस में कालीबाई द्वारा अध्यापक को मुक्त कराने के दौरान एक दौरान देखिए पुलिस की गोलियों से उन्हें भून दिया गया। तो वीर बालिका किस जिले से संबंधित है? तो ये डूंगरपुर से है। डूंगरपुर की कालीबाई ने जिन्होंने देखिए रास्तापाल गांव की ये निवासी थी। अगला देखिए, सुभाष चंद्र बोस ने जोधपुर की यात्रा की थी, तो ईयर देखिए इसका 1938 के अंदर। राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जनता में लोकनायक की उपाधि से विशोभित नेता थे तो जयनारायण व्यास। लोकनायक के नाम से जाने जाते दोस्तों जयनारायण व्यास को। उन्होंने देखिए उत्तरदायी लोकप्रिय सरकार के प्रधानमंत्री उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ चौवन तक राजस्थान के मुख्यमंत्री भी रहे ये।
हीरा उपाध्याय, देखिए हीरा बाबू उपाध्याय ने राजस्थान का आर सी आर दास किसे कहा? तो ये मुकुट बिहारी लाल भार्गव को कहे हैं राजस्थान का सी आर दास। अगला देखिए, यदि राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को बाहर निकाल फेंकने का काम कौन करेगा? यह कथन किसका है दोस्तों? तो अर्जुन लाल सेठी ने, अर्जुन लाल सेठी का ये प्रमुख कथन है। 1905 के अंदर इन्होंने जैन शिक्षा प्रचार समिति की स्थापना की। इसके अधीन देखिए वर्धमान विद्यालय जो कि कब स्थापित हुआ था? 1907 में। और इसमें देखिए अर्जुन लाल सेठी ने एक साहित्यकार भी थे। उन्होंने महेंद्र कुमार, मदन पराजय और पार्श्व यज्ञ आदि उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। इनकी इच्छा के अनुसार इन्हें मृत्यु पश्चात दफनाया गया दोस्तों। अगला देखिए, राजस्थान के किस क्रांतिकारी ने बरेली की जेल में अमानुषिक यातनाएं के कारण मृत्यु हो गई थी? तो प्रताप सिंह बारहठ। प्रताप सिंह बारहठ देखिए चाचा जोरावर सिंह के साथ मिलकर लॉर्ड हार्डिंग की गाड़ी के अंदर दिल्ली आगमन के समय बम फेंका और उन्होंने बनारस षड्यंत्र में केस के अंदर वो पकड़े गए। 1918 में बरेली जेल में उन्हें यातनाएं देकर मार डाला गया दोस्तों। तो देखिए ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए हैं। धन्यवाद वीडियो पूरा देखने के लिए।